हेलो नमस्कार साथियों, मेरा नाम विकास सन्नी, मैं आप बैंको कोचिंग के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आप सभी का दिल खोल के स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे, खूब खुश होंगे। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, कर दिखाइए कुछ ऐसा कि दुनिया भी करना चाहे आपके जैसा। कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। अरे यूं ना थक कर बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और जीने का मजा भी आएगा। और बैंको कोचिंग के इस डिजिटल लर्निंग प्लेटफॉर्म पे आपके लिए मैं static GK और current affairs की क्लास लेके आया हूं। और इसके अंदर अपन क्या करेंगे साथियों, क्वेश्चन होगा, क्वेश्चन को अपन पूरा समझेंगे, उसके साथ में जो ऑप्शन होगा उन ऑप्शन के ऊपर भी अपन चर्चा करेंगे, चाहे हिस्ट्री हो, चाहे ज्योग्राफी हो, चाहे पॉलिटिकल हो, इससे संबंधित जो चीजें होंगी उनके ऊपर भी अपन चर्चा करेंगे। ज्यादा समय मैं आपका ले, लेता नहीं हूं और अपनी क्लास को मैं शुरू करता हूं। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे देखिएगा, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे देखिएगा कि राज्य बुक ऑफ रिकॉर्ड्स द्वारा, देखिएगा राज्य वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड द्वारा विश्व का पहला जैविक राज्य, ध्यान रखिएगा जैविक राज्य किसे घोषित किया गया है। ऑप्शन देखिएगा गोवा, सिक्किम, महाराष्ट्र। ध्यान रखिएगा गोवा, सिक्किम, महाराष्ट्र। पहले समझिएगा कि राज्य बुक, राज्य वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड, ये पहली चीज तो ध्यान रखिएगा, ये जारी किसने किया है, तो ये जारी हुआ लंदन से। कहां से हुआ है? लंदन से। क्या हुआ है यह है। अभी ये क्वेश्चन समझिएगा, राज्य वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड है ना, ये जारी किसने की थी, कहां से, कहां से ये जारी हुई है, लंदन से जारी हुई, ध्यान रखना। इसके अंदर विश्व का पहला राज्य जो जैविक राज्य है वो कौन सा बना, ध्यान रखिएगा सिक्किम राज्य। कौन सा बना है? सिक्किम। अब समझिएगा कि अगर बात करें विश्व का पहला, विश्व का पहला जैविक देश की बात करेंगे, अगर जैविक देश की बात करें तो जैविक देश कौन सा आ जाएगा आपका? भूटान। ध्यान रखना कौन सा आ जाएगा, भूटान आ जाएगा। इसके बाद में अगर अपन बात करें विश्व का पहला जैविक राज्य कौन सा आ गया, अगर बात करें दोस्तों विश्व का पहला जैविक राज्य की बात करें तो राज्य कौन सा आ जाएगा आपका? सिक्किम। कौन सा आ जाएगा आपका? सिक्किम। इसके बाद में बात करें भारत का, भारत का पहला, पहला जैविक राज्य कौन सा है, तो कौन सा आ जाएगा दोस्तों? सिक्किम। ध्यान रखना भारत का पहला जैविक राज्य भी कौन सा आ जाता है? सिक्किम आ जाता है। कौन सा आ जाता है दोस्तों? सिक्किम। इसे सिक्किम के दोस्तों और अपन चर्चा करें, आइए समझिएगा। सिक्किम के अगर अपन और चर्चा करते हैं, सिक्किम के अंदर अगर हम देखें कि सिक्किम राज्य के द्वारा अभी एक अभियान शुरू किया गया था, ठीक है ना, कि इन्हें बच्चे के जन्म पे सौ पेड़ लगाने का अभियान कौन से राज्य में शुरू किया गया है? सिक्किम के अंदर शुरू किया गया है, ठीक है ना। कौन सा, किसके जन्म पे, बच्चे के जन्म पे कितने पेड़ लगाना, सौ पेड़ लगाने का अभियान कहां से शुरू किया गया आपका? सिक्किम से शुरू किया गया। अगर गोवा की बात करें, किसकी बात करें, गोवा की बात करें तो गोवा समान नागरिक संहिता को लागू करने वाला आर्टिकल अनुच्छेद चौवालीस की बात करेंगे, समान नागरिक संहिता को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा आता है? गोवा। गुरुजी गोवा की राजधानी क्या है? गोवा की राजधानी है गुरुजी पणजी। बेटा ध्यान रखना कौन सी है? पणजी क्या है? गोवा की राजधानी है। अगर बात करें हर घर जल, ध्यान रखना कौन सा, हर घर जल की बात करें, अगर अपन बात करें हर घर जल की बात करें, हर घर जल का पहला, कहें कि हर घर जल पर का पहला प्रमाणित राज्य कौन सा है आपका? तो पहला प्रमाणित राज्य भी कौन सा आता है आपका दोस्तों? गोवा। कौन सा आता है दोस्तों? गोवा। अगर दोस्तों आगे चले महाराष्ट्र की बात करें तो इसी महाराष्ट्र के अंदर अभी हाल ही के अंदर हुआ क्या है, दिव्यांग विभाग का, दिव्यांग विभाग की स्थापना। ध्यान रखना, भारत के, भारत का पहला राज्य जिसने, जिसने किसकी स्थापना की है, दिव्यांग विभाग की स्थापना की, तो वो कौन सा राज्य है दोस्तों आपका? महाराष्ट्र। कौन सा आपका? महाराष्ट्र। इसी महाराष्ट्र के अंदर एक शहर आता है जिसका नाम आता है पुणे। ध्यान रखना, इसी महाराष्ट्र के अंदर एक शहर आता है जिसका नाम आता है पुणे। पुणे के अंदर क्या किया गया है, भारत का पहला, ध्यान रखना, भारत का पहला सबसे भूमिगत मेट्रो स्टेशन है ध्यान स्थापित किया जा रहा है पुणे शहर के अंदर। एग्जाम में क्वेश्चन पूछे आपसे साथियों कि भारत का पहला शहर, भारत का पहला शहर या भारत का पहला राज्य जहां पे भारत का सबसे भूमिगत मेट्रो स्टेशन है वो स्थापित किया जा रहा है, तो कौन से शहर में स्थापित किया जा रहा है? आपके पुणे शहर के अंदर किया जा रहा है। अगर बात करें नई दिल्ली की बात करें दोस्तों, ध्यान रखिएगा, नई दिल्ली की बात करें, यहां जी ट्वेंटी, ध्यान रखना, जी ट्वेंटी सचिवालय का, सचिवालय की स्थापना की गई है। ध्यान रखिएगा, जी ट्वेंटी सचिवालय की स्थापना की गई, कहां की गई? आपकी दिल्ली के अंदर की गई। गुरुजी हरियाली फेस्टिवल, ध्यान रखना, हरियाली फेस्टिवल की बात करें, हरियाली फेस्टिवल कहां मनाया गया? दिल्ली में मनाया गया। इसके बाद में अगर बात करें प्रधानमंत्री संग्रहालय की बात करें, यानी पीएम संग्रहालय की बात करें, तो पीएम संग्रहालय कहां बनाया गया आपका? दिल्ली के अंदर बनाया गया। ध्यान रखना, पीएम संग्रहालय की बात करेंगे, पीएम संग्रहालय की बात करें तो कहां बनाया गया दोस्तों? पीएम संग्रहालय भी कहां बनाया गया आपका? दिल्ली के अंदर बनाया गया। ध्यान रखिएगा दोस्तों, कहां बनाया गया? दिल्ली के अंदर बनाया गया। और इसी दिल्ली के अंदर दोस्तों, इसी दिल्ली के अंदर भारत पर्व, ध्यान रखना, भारत पर्व, ध्यान रखना, भारत पर्व 2023 का आयोजन कहां किया गया था? दिल्ली के अंदर किया गया था। और दिल्ली में कहां किया था? तो दिल्ली में किया था लाल किले पे। ध्यान रखना, कहां पे किया था दोस्तों? लाल किले के अंदर इसका आयोजन किया गया था, है ना। लाल किले के अंदर इसका क्या किया गया था? आयोजन किया गया था। और अगर पूछे कि लाल किला ये है कहां पे? आपके दिल्ली के अंदर है ना, ध्यान रखिए कहां पे है? दिल्ली के अंदर। और अगर पूछे विश्व के सबसे प्राचीनतम पर्वतमाला कौन सी है, तो वो कौन सी आती है? अरावली हिल्स। तो ध्यान रखना कौन सी आती है? अरावली हिल्स आती है। और अरावली की बात करें, ये अरावली का उद्गम तो कहां से होता है? गुजरात से होता है। और ये कहां तक जाती है? दिल्ली तक जाती है। ध्यान रखना कहां तक जाती है ये? दिल्ली तक जाती है। और दिल्ली के अंदर, इसके अंदर एक पहाड़ी है जिसका नाम है रायसीना की पहाड़ी, रायसीना की पहाड़ी। और इस रायसीना की पहाड़ी पे क्या बना हुआ है दोस्तों? राष्ट्रपति भवन बना हुआ है। ध्यान रखिएगा, राष्ट्रपति भवन का निर्माण, राष्ट्रपति भवन का निर्माण कौन सी पहाड़ियों पे देखने को मिलता है? तो आपको कौन सी पहाड़ियों पे देखने को मिलेगा दोस्तों? आपको राष्ट्रपति भवन की जो भवन है ये रायसीना की पहाड़ियों पे देखने को मिलेगा। और रायसीना की जो पहाड़ी है कौन सी पहाड़ियों का अंग है? तो ये कौन सी पहाड़ियों का अंग है दोस्तों? अरावली हिल्स का अंग है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिएगा। अच्छा देखिएगा, ये आपका कौन सा राज्य देखने को मिलता है? आपको सिक्किम देखने को मिलता है। ध्यान रखना कौन सा देखने को मिलता है आपको? सिक्किम देखने को मिलता है, जो भारत का या कहीं विश्व का पहला जैविक राज्य। ध्यान रखना विश्व का पहला जैविक राज्य। देश पूछे भूटान आ जाएगा, भारत का पहला राज्य पूछे तो कौन सा आ जाएगा आपका?
आपका जो आ जाएगा सिक्किम आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सोने के सिक्के देने वाला विश्व का पहला एटीएम कहां स्थापित किया गया है? ध्यान रखिएगा कि जहां से क्या दिए, अभी अभी होता क्या है कि अपन को अगर सोने के सिक्के वगैरह चाहिए तो अपन को बैंक से वगैरह से कनेक्ट करना पड़ता है, अपन को वहां जाना पड़ता है, ठीक है। अगर आप देखें कि सो अब सोने के सिक्के देने वाला एक एटीएम ही स्थापित कर दिया, अब वहां पे होगा क्या, डेबिट कार्ड जो क्रेडिट कार्ड है इससे हम क्या खरीद सकते हैं, जो सोने के सिक्के हैं उनको हम क्या कर सकते हैं, खरीद सकते हैं। और यह भारत का ही नहीं दोस्तों, ध्यान रखिएगा, विश्व का पहला एटीएम है। और ये विश्व का पहला एटीएम कहां स्थापित किया गया, हैदराबाद के अंदर। ध्यान रखना कि विश्व का पहला एटीएम जहां सोने के सिक्के, जो सोने के सिक्के हैं वो क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड से नि, निकाले जाएंगे, और वो कहां पे स्थापित किया गया, हैदराबाद के अंदर स्थापित किया गया। अगर बात करें हैदराबाद कौन सी नदी के किनारे, मूसी नदी के किनारे बसा हुआ है। इसके बाद में आगे बात करें कि जो हैदराबाद है, ये हैदराबाद के अंदर सोने के सिक्के देने वाला एटीएम स्थापित किया गया। अगर बात करें कि, कितने देगा साहब ये, कि, कितने कितने सिक्के हैं यहाँ पे, यहाँ पे है ना 0.5 ग्राम का है, ठीक है, 1 ग्राम का है, 2 ग्राम का सिक्का है, यहाँ पे 5 ग्राम का सिक्का है, 10 ग्राम का सिक्का देखने को मिलेगा, 20 ग्राम का सिक्का है, और 50 ग्राम तथा 50 ग्राम और कौन कितने ग्राम का रहेगा दोस्तों, 100 ग्राम का क्या देखने को मिलता मिलेगा हमको, यहाँ पे 100 ग्राम का सिक्का देखने को मिलेगा। और यह है हमें कहां देखने को मिलेगा, यह है हमें देखने को मिलेगा आपको हैदराबाद के अंदर। प्रेल की बात करें दोस्तों, प्रेल की बात करें तो 2023 के अंदर एक मंजूरी दी गई है प्रेल के अंदर, ध्यान रखिएगा ना, 2023 के अंदर प्रेल के अंदर एक मंजूरी दी गई है कि भारत की सबसे ऊंची इमारत बनाई जाएगी। और ये इमारत कहां बनाई जाएगी, यह इमारत बनाई जाएगी प्रेल के अंदर, ध्यान रखना। और ये प्रेल पड़ता है कहां पे, मुंबई के अंदर, ध्यान रखना कहां पे है ये, मुंबई के अंदर आपको देखने को मिलेगा प्रेल। और यहां पे क्या बनाई जा रही बनाई जाएगी, भारत की सबसे सबसे ऊंची इमारत, ऊंची क्या बनाई जाएगी, इमारत बनाई जाएगी। और ये इमारत है कितनी मंजिल की होगी दोस्तों, ध्यान रखना 110 मंजिल की होगी। इसके बाद में बात करें, इससे पहले की बात करें कि इससे पहले भारत के अंदर सबसे ऊंची इमारत कौन सी थी, वो भी थी दोस्तों, ध्यान रखना मुंबई के अंदर थी, उसका नाम था वर्ल्ड वन, ध्यान रखना क्या नाम था, वर्ल्ड वन उसका नाम था। और ये कहां पे थी, ये भी थी दोस्तों आपकी मुंबई के अंदर थी। गुरुजी ये कितनी मंजिल की थी, ये 79 मंजिल की थी, ध्यान रखना कितने मंजिल की थी, 79 मंजिल की थी। गुरुजी इसकी ऊंचाई कितनी थी, इसकी ऊंचाई थी 919 फीट, ध्यान रखना 919 फीट क्या थी इसकी ऊंचाई थी। और किसकी थी दोस्तों, वन वर्ल्ड की। अब समझिएगा कि अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ले कि है ना 2000 एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ले कि 2022 में भारत की सबसे ऊंची इमारत का क्या नाम था, वर्ल्ड वन था। अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ले कि 2023 में भारत की सबसे ऊंची इमारत कौन, किसको प्रस्तावित किया है, यानी कौन सी इमारत है जो भारत की सबसे ऊंची इमारत होगी, ये प्रस्तावित किया गया, तो कौन सी इमारत कहां बनाई जाएगी, परेल के अंदर बनाई जाएगी। अभी तक इसका नामकरण नहीं हुआ, परेल के अंदर बनाई जाएगी। ये कितनी मंजिल की होगी, 110 मंजिल की होगी। इससे पहले कितने मंजिल की थी, ये 79 मंजिल की थी। इंफाल की बात करें, इंफाल पड़ता है मणिपुर में, ध्यान रखना इंफाल कहां पड़ता है, मणिपुर के अंदर पड़ता है। यहां पे भारत की पहली, भारत की पहली राष्ट्रीय खेल अकादमी, राष्ट्रीय खेल अकादमी की स्थापना की गई। राष्ट्रीय खेल अकादमी की स्थापना कहां पे की गई? इंफाल के अंदर की गई है। कहां पे की गई दोस्तों? इंफाल के अंदर की गई। अगर बात करें दोस्तों, हम बात करें सोमपोरा की बात करें तो सोमपोरा के अंदर दोस्तों ध्यान रखना 2023 के अंदर, ध्यान रखना 2023 के अंदर हम बात करेंगे सोमपोरा की बात करेंगे तो 2023 में क्या किया गया, विदेशी जो विदेशी निवेश जो प्रोत्साहन योजना है इसके तहत इसके तहत पहला क्या बनाया गया है, इंटरनेशनल इंटरनेशनल मॉल की स्थापना की गई है और वो कहां पे की गई दोस्तों? आपके सोमपोरा के अंदर की गई है दोस्तों, ध्यान रखिएगा कहां पे की गई है, सोमपोरा के अंदर इसकी स्थापना की गई है। इसके बाद में अपन अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ये देख लीजिए सोने का जो एटीएम है ये, इससे क्या होगा, आप क्रेडिट कार्ड जो डेबिट कार्ड है वो देंगे और इससे हम क्या निकालेंगे, सोने के सिक्के निकालेंगे। और कितने कितने ग्राम के होंगे, जीरो पॉइंट टू फाइव ग्राम के होंगे। ध्यान रखिएगा कितने कितने ग्राम के थे, जीरो पॉइंट फाइव ग्राम के, एक ग्राम का, दो ग्राम का, पांच ग्राम का, दस ग्राम का, बीस ग्राम का और 50 ग्राम। वह कितने ग्राम का, 100 ग्राम तक के सिक्के हमें कहां देखने को, कहां से निकाल सकते हैं, हम इस एटीएम से निकाल सकते हैं, क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड से। अगले क्वेश्चन पे चलें। देश का पहला, देश का पहला कर्क रेखा विज्ञान पार्क किस राज्य में बनाया जा रहा है? ऑप्शन आपके सामने, इंदौर के अंदर बनाया जा रहा है, ठीक है, गुजरात के अंदर बनाया जा रहा है, उत्तराखंड के अंदर बनाया जा रहा है या विदिशा के अंदर बनाया जा रहा है। तो दोस्तों बताइएगा कि इसका, इसका आंसर क्या होगा। ध्यान रखना इसका आंसर क्या होगा। पहली चीज तो ये समझिएगा कि कर्क रेखा, ध्यान रखना कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से गुजरती है, समझिएगा इतनी चीज तो कि ध्यान रखना ये जो कर्क रेखा है ये साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश के अंदर है ना, उस साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश के अंदर जो रेखा गुजरती है उस रेखा का हम नामकरण करते हैं और उस रेखा का नाम क्या आता है, तो उस रेखा का नाम आता है कर्क रेखा। ध्यान रखना कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री। अगर बात करें दक्षिण की बात करें तो उस दक्षिण के अंदर जो रेखा है उस रेखा का नाम आता है मकर रेखा। ध्यान रखना कौन सी रेखा थी, मकर रेखा थी। इसके बाद में बात करें ये जो कर्क रेखा है, ये कर्क रेखा भारत की जलवायु कितने भागों में डिवाइड कर देती है, दो भागों के अंदर डिवाइड कर देती है। इसके बाद में दोस्तों आओ समझिएगा कि जो कर्क रेखा है ये भारत के कितने राज्यों से गुजरती है, यह भारत के आठ राज्यों से गुजरती है और वो रेखा कौन सी आती है आपकी, कर्क रेखा आती है। अब सो यहां पे समझना कि देखो इंदौर ऑप्शन में है, गुजरात ऑप्शन में, उत्तराखंड ऑप्शन में और विदिशा ऑप्शन के अंदर, विदिशा मध्य प्रदेश में पड़ता है, ध्यान रखिएगा विदिशा आपके सामने ऑप्शन के अंदर है। अब समझना कि भारत के आठ राज्यों से गुजरती है, जिसमें गुजरात आ गया, राजस्थान आ गया, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ आ गया, आपका झारखंड आ गया, पश्चिम बंगाल आ गया, ये जो आठ राज्य है, इन आठ राज्यों से क्या गुजरती है, आपकी कर्क रेखा गुजरती है, ठीक है ना। तो ऑप्शन क्या आएगा दोस्तों, इसका सीधा सीधा ऑप्शन तो आप निकाल दोगे कि ये कहां पे गुरुजी बनाया जा रहा है ये पार्क, ये जो विज्ञान जो है, ये जो विज्ञान जो पार्क ये कहां बनाया जाएगा, यह बनाया जाएगा आपके गुजरात के अंदर। अब गुजरात के अंदर साबरकांठा के अंदर बनाया जाएगा दोस्तों, कहां बनाया जाएगा, साबरकांठा के अंदर यह बनाया जाएगा, गुजरात के साबरकांठा के अंदर बनाया जाएगा। क्यों बनाया जाएगा, क्योंकि वहां के जो स्थानीय नागरिक हैं उन स्थानीय नागरिकों को यह जानकारी देना कि साहब यहां से क्या निकल रही है, कर्क रेखा निकल रही है, ध्यान रखना वहां से क्या निकल रही है, कर्क रेखा निकल रही है, इसलिए वहां पे एक ब्रिज बनाया जाएगा और उस ब्रिज के अंदर उस ब्रिज बनाया जाएगा, उससे यह होगा स्थानीय नागरिकों को यह जानकारी दी जाएगी कि जो भारत के भारत के जो गुजरात राज्य से जो कर्क रेखा है यहां से गुजर रही है, इसलिए वहां पे क्या बनाया जाएगा, ब्रिज बनाया जाएगा। ध्यान रखना क्या बनाया जाएगा, ब्रिज बनाया जाएगा। आइए क्वेश्चन के जो ऑप्शन है इनके ऊपर चलते हैं। इंदौर की बात करें, ध्यान रखना इंदौर की बात करें तो भारत का अगर बात करें, भारत का सबसे भारत का सबसे स्वच्छ शहर की बात करें, भारत का सबसे स्वच्छ शहर कौन सा आता है, इंदौर आता है। ध्यान रखना इस इंदौर के अंदर इंदौर नगर निगम आता है। ध्यान रखना इंदौर नगर निगम, इंदौर नगर निगम, ध्यान रखना इंदौर जो नगर निगम है ये भारत का पहला, ध्यान रखना इंदौर जो नगर निगम है यह भारत का पहला नगर निगम है। ध्यान रखिएगा भारत का पहला नगर निगम है जिसने क्या किया है, हरित, जिसने क्या किया, हरित बॉन्ड जारी किया है। यानी हरित बॉन्ड जारी करने वाला देश का पहला शहरी निकाय कौन सा आता है, तो कौन सा शहरी निकाय आ जाएगा आपका, इंदौर नगर निगम। यानी हरित बॉन्ड जारी किया है साहब, क्या जारी किया है, हरित बॉन्ड जारी किया है। और किसने जारी किया है, इंदौर नगर निगम ने। ध्यान रखना इंदौर नगर निगम ने क्या जारी किया, हरित बॉन्ड जारी किया है। इसके बाद में बात करें गुजरात की बात करें तो गुजरात की बात करें तो डिफेंस एक्सपो, ध्यान रखना डिफेंस एक्सपो की बात करें, डिफेंस एक्सपो प्रदर्शनी, डिफेंस एक्सपो, डिफेंस एक्सपो प्रदर्शनी का आयोजन कहां पे किया गया, गुजरात के अंदर किया गया। आपको आपसे अगर पूछे गति शक्ति, ध्यान रखना गति शक्ति, गति शक्ति पोर्टल को, गति शक्ति पोर्टल को लॉन्च कर, पोर्टल को लॉन्च करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा आता है आपका, गुजरात आता है। ध्यान रखना। इसके बाद में बात करें गति शक्ति, ध्यान रखना गति शक्ति विश्वविद्यालय, ध्यान रखना विश्वविद्यालय की बात करें, गति शक्ति विश्वविद्यालय की बात करें, गति शक्ति विश्वविद्यालय जो विश्वविद्यालय स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा आता है आपका, गुजरात आता है। ध्यान रखना कौन सा आता है आपका, आपका गुजरात आता है। उत्तराखंड की बात करेंगे दोस्तों, किसकी बात करेंगे, उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड के अंदर हम बात करें कि भारत का पहला 2023 के अंदर दोस्तों भारत का पहला, ध्यान रखना भारत का पहला इलेक्ट्रिक तीर्थ कॉरिडोर, ध्यान रखना इलेक्ट्रिक तीर्थ कॉरिडोर की क्या की गई है, स्थापना की गई है। भारत का पहला इलेक्ट्रिक तीर्थ कॉरिडोर जो कॉरिडोर है, ये कॉरिडोर कहां बनाया जा रहा है दोस्तों, आपके उत्तराखंड के अंदर बनाया जा रहा है। और इस कॉरिडोर की लंबाई कितनी है, तो इस कॉरिडोर की लंबाई कितनी है, 900 किलोमीटर। ध्यान रखना कितनी लंबाई है इसकी, 900 किलोमीटर। समझना कि जो इलेक्ट्रिक तीर्थ कॉरिडोर है, ये इलेक्ट्रिक तीर्थ कॉरिडोर बनाने का उद्देश्य क्या है सरकार का, सरकार का यह उद्देश्य है साथियों, ध्यान रखना। पहली चीज ये समझना, इसकी बात करेंगे शुरू कब से हुआ था, तो ये शुरू कब से हुआ था, दो बाईस में। ध्यान रखना ये शुरू कब से हुआ था, अगर बात करें कि ये शुरू कब से हुआ तो शुरू कब से होता है 2022 के अंदर इसकी क्या होती है, शुरुआत होती है इलेक्ट्रिक तीर्थ कॉरिडोर की। बात समझना, सरकार इसको क्यों बना रही है, क्योंकि वर्तमान में क्या है कि जो इलेक्ट्रिक जो विकल्प है, जो व्हीकल है, इनकी जो मांग है ये बढ़ रही है धीरे धीरे। लोग बाग क्या कर रहे हैं कि अभी जो इलेक्ट्रॉनिक जो गाड़ियां हैं वो खरीद रहे हैं। अब होता क्या है कि किसी की किसी की रेंज 200 किलोमीटर, किसी की 400 किलोमीटर, किसी की 500 किलोमीटर है। अगर कोई जैसे पहाड़ी क्षेत्र पे अगर कोई गाड़ी जाती है तो वो क्या कि जो बैटरी है वो ज्यादा कंज्यूम करती है, है ना। तो अगर कोई अमरनाथ हो गया, हिमालय वगैरह हो गया, इस इधर अगर कोई टूरिस्ट जाता है और वो गलती से इलेक्ट्रिक गाड़ी ले जाता है तो वहां पे उसके पास में अगर चार्जिंग की व्यवस्था नहीं हो तो वो करेगा क्या, गाड़ी चलेगी नहीं, वो परेशान हो जाएगा। तो सरकार ने क्या किया कि एक इलेक्ट्रिक तीर्थ कॉरिडोर बना दिया 900 किलोमीटर का, और इसके अंदर उन्होंने कह दिया कि हर 30 किलोमीटर पे, ध्यान रखना, हर 30 किलोमीटर पे क्या होगा, एक चार्जिंग पॉइंट लगाया जाएगा। और इसके साथ में कहा कि 30 किलोमीटर के साथ साथ में और क्या होगा, जो भी जो गेस्ट हाउस है ना, ध्यान रखना, जो भी जो गेस्ट हाउस है, इन गेस्ट हाउस में भी क्या हो लगाया हुआ रहेगा, एक चार्जिंग पॉइंट लगाया हुआ रहेगा, जिससे कि जो इलेक्ट्रिक जो जो इलेक्ट्रॉनिक जो विकल्प है, जो व्हीकल है, जो गाड़ी है, वो वहां पे आसानी से क्या हो सके, चार्ज हो सके। इसके बाद में बात करें, है ना, जो इसकी विदिशा की बात करें तो विदिशा भारत का पहला, ध्यान रखना, विदिशा अगर बात करें 2023 में भारत का पहला, भारत का पहला फाइव जी, फाइव जी सेवा, फाइव जी सेवा शुरू करने वाला, शुरू करने वाला, करने वाला पहला जिला, पहला क्या है, जिला, यानी फाइव जी सेवा शुरू करने वाला पहला जिला कौन सा था आपका, विदिशा। और विदिशा पड़ता कहां पे है, मध्य प्रदेश में। ध्यान रखना विदिशा है कहां पे, यह है मध्य प्रदेश के अंदर पड़ता है आपका विदिशा। इसके बाद में बात करें आकांक्षीय जिला दोस्तों, कौन सा जिला है, यह आकांक्षीय जिला है ना, कौन सा जिला है, यह आकांक्षीय जिला है, आकांक्षीय जिला। अगर बात करें आकांक्षीय की, इसकी शुरुआत कब होती है, ये जो आकांक्षीय है इसकी शुरुआत कब होती है, आकांक्षी जो कार्यक्रम है इसकी शुरुआत कब होती है, 2018 से होती है। कब से होती है, 2018 से होती है। इसकी शुरुआत करने का उद्देश्य क्या था, इसकी सर, इसकी शुरुआत करने का उद्देश्य यही था कि साहब जो जो भारत के अंदर जो ऐसे जिले हैं, ध्यान रखना, भारत के अंदर ऐसे जिले जो सामाजिक रूप से, शैक्षणिक रूप से, आर्थिक रूप से जो पिछड़े हुए हैं, उन जिलों को क्या करना, उत्थान करना, उन जिलों को आगे बढ़ाना, उन जिलों का विकास करना ही इसका मुख्य उद्देश्य है, ध्यान रखना। और इसके तहत भारत के 112 जिलों का क्या किया गया था, चयन किया गया था इस कार्यक्रम के तहत। और भारत का 2023 के अंदर बात करें, 2023 की बात करें तो 2023 के अंदर भारत का पहला जो भारत का पहला आकांक्षी जिला कौन सा बनना आपका, विदिशा। और विदिशा पड़ता कहां पे, मध्य प्रदेश के अंदर। और बात करें 5G सेवा की बात करें कि जो 5G internet सेवा है, ये 5G जो इंटरनेट सेवा ये भारत में लॉन्च कब होती है, ये 5G जो इंटरनेट सेवा है ये भारत में लॉन्च कब होती है, तो 2 अक्टूबर 2023 को लॉन्च होती है। ध्यान रखना 2 अक्टूबर दो तेईस को लॉन्च होती है। कहां से होती है? दिल्ली से होती है। ध्यान रखना कहां से होती है? दिल्ली से। और दिल्ली के कहां से? दिल्ली के प्रगति मैदान से। दिल्ली के कौन सा मैदान? प्रगति मैदान से। प्रगति मैदान से क्या होती है? इसकी शुरुआत होती है। दिल्ली के प्रगति मैदान से क्या हो जाती है? इसकी शुरुआत होती है। आगे देखिए, यानी कौन सा मैदान था? दिल्ली का प्रगति मैदान से फाइव जी सेवा की शुरुआत होती है। मोबाइल कॉन्फ्रेंस की जो बैठक थी उस बैठक के अंदर इसका आयोजन किया गया था। तो ये दोस्तों आपके सामने तीसरा क्वेश्चन था जिसके अंदर ये कहा गया था कि भारत का पहला संविधान जो कर्क रेखा विज्ञान पार्क है कहां पे स्थापित किया जा रहा है? तो यह स्थापित किया जा रहा है गुजरात के अंदर। आइए अपन देखते हैं किस प्रकार का बनेगा। ये एक इस प्रकार का दोस्तों ब्रिज बनेगा। हालांकि ऐसा है नहीं, लेकिन हाँ ऐसा कहा है, अभी तक नक्शा वगैरह नहीं है, लेकिन ऐसा कहा है कि साहब ये क्या बनेगा, एक प्रकार का ब्रिज बनेगा। और ब्रिज बनेगा और उससे जो स्थानीय नागरिक है उन स्थानीय नागरिकों को यह बताया जाएगा कि साहब यहां से जो कर्क रेखा है ये भारत के अंदर गुजर रही है, गुजरात के अंदर। ये देखिएगा। इसके बाद में आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि टाइम मैगजीन द्वारा विश्व के 50 महानतम स्थानों की सूची 2023 में भारत के कितने शहरों को सम्मिलित या शामिल किया गया है? तो दे, दो ऑप्शन देखिएगा, ऑप्शन तीन शहरों को, दो शहरों को, पांच शहरों को। ध्यान रखना कितने शहरों को शामिल किया गया है, आपके दो शहरों को शामिल किया गया है। और पूरा पूरी कहानी समझना। एक पत्रिका आती है जिसका नाम आता है टाइम्स पत्रिका, या उसको अपन कहते हैं टाइम्स मैगजीन। एक मैगजीन आती है, उस मैगजीन का क्या नाम आता है? टाइम्स मैगजीन आती है। ये टाइम्स मैगजीन प्रतिवर्ष करती क्या है साथियों? ये 50 ऐसे स्थानों का चयन करती है प्रतिवर्ष जो टूरिज्म की दृष्टि से अच्छे हैं, है ना, यानी कि वहां पे घूमने फिरने की जो व्यवस्था है वो क्या है, अच्छी है। तो ये ये क्या है, पचास स्थानों का चयन करती है। और इन 50 स्थानों की अगर बात करें, 2023 की बात करें, है ना, 50 स्थानों में अगर बात करें 2023 की अगर अपन चर्चा करें कि इन 50 स्थानों में 2023 में भारत के कितने स्थानों को शामिल किया था, तो कितने स्थानों को शामिल किया? दो शहरों को। गुरुजी कौन कौन सा स्थान है भैया बताओ? तो पहला स्थान आएगा दोस्तों आपका लद्दाख। ध्यान रखना कौन सा आ जाएगा आपका? लद्दाख आ जाएगा। पहला स्थान आ गया आपका लद्दाख। दूसरा आ गया आपका मयूरभंज। कौन सा आ गया? मयूरभंज आ गया। और ये मयूरभंज पड़ता कहां पे है? उड़ीसा के अंदर। ध्यान रखना है कहां पे है, ओडिशा के अंदर पड़ता है मयूरभंज आता है, ठीक है ना। इसके बाद में लद्दाख की बात करें दोस्तों, किसकी बात करें? लद्दाख की बात करें। यहाँ पे हरेल, हरेल गांव है दोस्तों। कौन सा गांव है यहाँ पे? हरेल गांव। ध्यान रखना हरेल गांव है। यहाँ पे एक गांव आता है जिस गांव का नाम क्या था आपका? हरेल गांव। कौन सा गांव? हरेल गांव यहां हमें देखने को मिलता है। और यह हरेल गांव है, यह भारत का पहला, ध्यान रखना भारत का क्या है, पहला गांव है, भारत का पहला गांव है जो ना, नाइट सफारी के लिए, किसके लिए दोस्तों? नाइट सफारी के लिए, या अपन कहें कि जो डार्क सफारी है इसके लिए घोषित किया गया है। जो कौन सा गांव है? हरेल गांव। हरेल गांव पड़ता कहां पे? लद्दाख के अंदर। अगर बात करें इस मयूरभंज की बात करें तो मयूरभंज के अंदर राष्ट्रीय उद्यान है, सिमलीपी जो राष्ट्रीय उद्यान है वो उसको शामिल किया गया है। और यहाँ पे एक नृत्य आता है जिसका नाम आता है छज्जू नृत्य। ध्यान रखना कौन सा नृत्य आता है यहाँ पे? छज्जू, छज्जू नृत्य।
छज्जू नृत्य आता है दोस्तों को, या छज्जू नृत्य आता है। छज्जू नृत्य को विश्व धरोहर की हेरिटेज जो हेरिटेज साइट में शामिल किया गया है। कौन से नृत्य को? छहू, छज्जू नृत्य को, ये जिसको छहू नृत्य भी अपन कहते हैं। ध्यान रखना कौन सा नृत्य कहते हैं, छहू नृत्य भी अपन कहते हैं। इसके बाद में दोस्तों हम टाइम्स मैगजीन की बात करें, इस टाइम्स मैगजीन के द्वारा दोस्तों कुछ पुरस्कार दिए जाते हैं। जैसे अपन कहें किड ऑफ द ईयर की बात करें, किसकी बात करेंगे दोस्तों? Kid of kid of the year, kid of the year पुरस्कार है। ये जो किड ऑफ द ईयर पुरस्कार है ये कौन देती है? ये टाइम्स पत्रिका देती है। अगर बात करें पहला किड ऑफ द ईयर पुरस्कार 2022 में दिया गया, ध्यान रखना पहला किड ऑफ द ईयर पुरस्कार किसको दिया था? तो गीतांजलि राव को दिया था। किसको दिया था? गीतांजलि, गीतांजलि राव को दिया था। ध्यान रखना किसको दिया था? गीतांजलि राव को दिया था। पहला किड ऑफ द ईयर पुरस्कार गीतांजलि राव को दिया था। और ये गीतांजलि राव कितने साल की है? केवल और केवल कितने साल की है? 15 वर्ष की है। ध्यान रखना गीतांजलि राव है, यह कितने वर्ष की है? यह 15 वर्ष की है गीतांजलि राव। और इनको दिया गया ये भारतीय मूल की, ध्यान रखना ये यह क्या है दोस्तों? भारतीय मूल की, भारतीय मूल की अमेरिकी नागरिक है। ध्यान रखना भारतीय मूल की अमेरिकी नागरिक कौन है? गीतांजलि राव। और ध्यान रखना दोस्तों बहुत कतई जहर चीज है, नोट लगा के ध्यान रखना। एक आती है गीतांजलि श्री, ध्यान रखना गीतांजलि श्री और आती है वो अलग है जिसका नाम आता है गीतांजलि श्री। इस गीतांजलि श्री की बात करें ना दोस्तों, इस गीतांजलि श्री को दो, इसको क्या दिया गया है? पहला, अगर क्या कहें भारत का पहला, ध्यान रखना भारत का पहला, भारत का पहला अंतरराष्ट्रीय, अंतरराष्ट्रीय बुकर पुरस्कार, ध्यान रखना अंतरराष्ट्रीय बुकर पुरस्कार से सम्मानित है, पुरस्कार से सम्मानित भारत की प्रथम महिला है। और इसकी जो समाधि या कहें कि सॉरी इसकी कृति की बात करें, इसकी कृति कौन सी थी? तो दोस्तों इसकी कृति थी रेत समाधि। ध्यान रखना इसकी कृति कौन सी थी? रेत समाधि। ध्यान रखना इसकी कृति का क्या नाम आता है आपका? आपकी रेत समाधि आती है, यानी इसकी जो कृति आती है वो कौन सी आती है? रेत समाधि। इसके बाद में इसी टाइम्स पत्रिका के द्वारा एक पुरस्कार और दिया गया जिसका नाम है हीरो ऑफ द ईयर। ध्यान रखना hero of the year, hero of the year, hero of the year किसको दिया गया है? ये दोस्तों जो महिलाओं को दिया गया है, किसको किसको दिया गया है? महिलाओं को दिया गया है। हिजाब में, हिजाब में, हिजाब में आंदोलनकारी महिलाओं को दिया गया है। आंदोलन, आंदोलनकारी महिलाओं को दिया है।
किसको दिए? आंदोलनकारी महिलाओं को यह पुरस्कार दिया गया। कौन सा दिया गया है? हीरो ऑफ द ईयर पुरस्कार। और ये हिजाब है कहाँ पे? ये हिजाब पड़ता है दोस्तों आपका ईरान के अंदर, ध्यान रखना। हिजाब पड़ता कहाँ पे है? ईरान के अंदर पड़ता है। इन महिलाओं ने आंदोलन क्यों कर रखा है? ये नए समाज के अंदर नया परिवर्तन चाहते हैं, नए नियमों के लिए ये आंदोलन कर रही है। इसके बाद में बात करें, इसी टाइम्स पत्रिका के द्वारा एक पुरस्कार और दिया जाता है जिसका नाम आता है पर्सन ऑफ द ईयर. ध्यान रखना कौन सा आता है? Person of the year, person of the year पुरस्कार की बात करें कि पर्सन ऑफ द ईयर पुरस्कार है, ये भी कौन देती है? टाइम्स पत्रिका देती है। किसको दिया गया था? जे-, जेलेंस्की को दिया गया। किसको दिया गया था? जेलेंस्की को दिया गया है ना दोस्तों। किसको दिया गया? जेलेंस्की को दिया गया। और ये है कौन? यूक्रेन के राष्ट्रपति। ध्यान रखना किसके राष्ट्रपति हैं? यूक्रेन के राष्ट्रपति। यूक्रेन के क्या है दोस्तों? राष्ट्रपति है। ध्यान रखना यूक्रेन के क्या है दोस्तों? ये राष्ट्रपति इनको दिया गया था, यह राष्ट्रपति है, राष्ट्रपति इनको दिया गया था। इनको कहते हैं यूक्रेन की आत्मा। इनको क्या कहते हैं? यूक्रेन की आत्मा। किनको कहते हैं? जेलेंस्की को कहते हैं यूक्रेन की आत्मा, इनको दिया गया था। अगर बात करें 2022 की, 23 की बात करें, 23 के अंदर भारत के दो स्थानों को चयन किया गया था। तो गुरुजी थे मान या बताओ कि 2022 में भारत के कितने शहरों को शामिल किया गया था इसने, टाइम्स मैगजीन ने? तो 2022 में भी इसने भारत के दो शहरों को शामिल किया था। ध्यान रखना इसने 2022 की अगर बात करेंगे, 2022 में भी इसने भारत के दो शहरों को शामिल किया था। एक शहर था दोस्तों आपका केरल, ध्यान रखना एक शहर कौन सा था आपका? केरल था, और दूसरा कौन सा था? अहमदाबाद। अहमदाबाद। दूसरा शहर कौन सा था आपका? अहमदाबाद। तो ये सारा का सारा क्वेश्चन आपके सामने आ गया दोस्तों कि टाइम्स मैगजीन ने ये गीतांजलि, मैंने ये गीतांजलि राव, गीतांजलि राव अलग करवा दिया, गीतांजलि श्री आपको अलग बता दिया कि टाइम्स मैगजीन ने अपने 50 जो महानतम शहर हैं उन महानतम शहरों के क्या जारी किए, सूची जारी की। ध्यान रखिएगा 50 महानतम शहरों के क्या जारी किए, सूची जारी की है। और ये देखिएगा दोस्तों, ये आपका दोस्तों सिमलीपाल है जो दोस्तों सिमलीपाल जो नेशनल पार्क है, इस नेशनल पार्क ये कहाँ पे है? मयूरभंज उड़ीसा के अंदर। ध्यान रखना कहाँ पे है? ओडिशा के अंदर है, मयूरभंज ओडिशा के अंदर है, इसको, इसको शामिल किया है। और दूसरा कौन सा है दोस्तों आपका ये लद्दाख वाला एरिया, कौन सा है ये? लद्दाख है, इसको शामिल किया है, यानी इनको शामिल किया है, ठीक है ना। इसके बाद में अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं अपन। अगले क्वेश्चन देखिएगा कि ये देखिए 2023 में शंघाई सहयोग संगठन की पहली पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी किसे बनाया गया है? ऑप्शन समझिएगा, वाराणसी को बनाया गया है, नाथद्वारा को बनाया गया है, काशी को बनाया गया है या जम्मू कश्मीर को बनाया गया है। तो बताइए इनमें से किसको बनाया गया है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन नंबर 3 इसका क्या है सही आंसर रहेगा। यानी काशी को पहली क्या बनाई गई है दोस्तों, आपकी राजधानी बनाई गई है, जो किसकी जो शंघाई सहयोग संगठन की बनाई गई है, जिसका नाम है एससीओ। ध्यान रखिएगा किस क्या नाम है इसका, एससीओ। पहले अपन इसके ऊपर चर्चा करते हैं, फिर ऑप्शन के ऊपर अपन चर्चा करेंगे। ध्यान रखना दोस्तों, अपन बात करेंगे एससीओ की बात करेंगे, या अपन सीधा का सीधा कहते हैं शंघाई सहयोग संगठन, या सीधा का सीधा क्या कहेंगे एससीओ, ठीक है ना, शंघाई सहयोग संगठन, ठीक है ना।
एससीओ की बात करें या फिर अपन बात करें एससीओ की बात करें, इसकी स्थापना की बात करें, ध्यान रखना स्थापना की बात करें, स्थापना कब की गई थी दोस्तों आपकी? जून 2001 में की गई थी। ध्यान रखना जून 2001 में इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। इसकी बात करें सदस्य देश या फिर बात करें इसका हेडक्वार्टर की बात करें कि इसका हेडक्वार्टर कहां पे है, तो इसका हेडक्वार्टर कहां पे? बीजिंग के अंदर है। ध्यान रखना कहां पे है? बीजिंग के अंदर है। और ये बीजिंग कहां पड़ता है? ये बीजिंग पड़ता है चीन के अंदर। ध्यान रखिएगा बीजिंग कहां देखने को मिलता है हमें? चीन के अंदर देखने को मिलता है। इसकी बात करें सदस्य की बात करें कि इसके सदस्य देश कितने हैं, तो इसके वर्तमान में सदस्य देश कितने हैं? आठ है। ध्यान रखना कितने हैं? आठ, जिनमें पहला कौन सा आ गया आपका? भारत, पाकिस्तान, भारत, भारत आ गया, पाकिस्तान आ गया, चीन आ गया आपका, रूस आ गया आपका, ठीक है ना, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, उज्बेकिस्तान आ गया आपका, है ना, ताजिकिस्तान आ गया ये, और एक आ गया आपका किर्गिस्तान, किर्गिस्तान, यानी इनको शामिल किया, यानी एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, यानी ये आठ देश हैं, ये आठ देश हैं, ये क्या है दोस्तों आपके इसके सदस्य देश है। ध्यान रखिएगा ये जो आठ देश है ये वर्तमान में क्या है, इसके सदस्य देश है। आगे चलिए दोस्तों इसके ऊपर अपन चर्चा करते हैं थोड़ा आगे चल के कि दो हज़ार भारत अगर बात करें, भारत इसकी बैठकों में भाग कब से ले रहा है, तो भारत इसकी बैठकों में भाग ले रहा है दो हज़ार पांच से। गुरुजी कब से ले रहा है? दो हज़ार पांच से भारत क्या कर रहा है, इसकी बैठकों में भाग ले रहा है। इसके बाद में बात करें भारत इसका सदस्य कब बना, अगर बात ये करें कि भारत है ये इसका सदस्य कब बनता है, तो सदस्य कब बनता है, ये दो हज़ार सत्रह में भारत क्या बन जाता है, इसका सदस्य बन जाता है। अगर बात करें दो हज़ार तेईस की बात करेंगे, किसकी बात करेंगे, दो हज़ार तेईस में इसकी अध्यक्षता कौन कर रहा है, तो दो हज़ार तेईस में इसकी अध्यक्षता कौन कर रहा है, भारत कर रहा है। ये चीज ध्यान रखिएगा कि दो हज़ार तेईस में इसकी जो अध्यक्षता है ये अध्यक्षता कौन कर रहा है, आपका भारत कर रहा है। और भारत दो हज़ार तेईस में क्या करेगा, ईरान को, ध्यान रखना दो हज़ार तेईस में भारत क्या करेगा, ईरान को इसका नौवां सदस्य बनाएगा। क्या करेगा, नौवां सदस्य बनाएगा। कौन बनाएगा, भारत बनाएगा। और किसका बनाएगा, शंघाई सहयोग संगठन का। ध्यान रखिएगा किसका बनाएगा, शंघाई सहयोग संगठन का। और इसी शंघाई सहयोग संगठन की अगर बात करें दो हज़ार तेईस में पहली पर्यटन और जो सांस्कृतिक जो राजधानी है यह किसे बनाया गया है, तो ये किसे बनाया गया है दोस्तों, आपकी काशी को बनाया गया है। ध्यान रखना किसको बनाया गया है, काशी विश्वनाथ को बनाया गया है। इसके बाद में बात करें वाराणसी की बात करें, किसकी बात करें दोस्तों, वाराणसी की बात करें तो दोस्तों world one world world one TB शिखर टीबी शिखर सम्मेलन की बात करें, सम्मेलन 2023 की बात करें, सम्मेलन 2023 का आयोजन कहां पे किया गया? आपका वाराणसी के अंदर किया गया। और इसी वाराणसी जो रेलवे स्टेशन है, वाराणसी रेलवे स्टेशन अगर बात करें दोस्तों, वाराणसी, वाराणसी जो रेलवे स्टेशन है, रेलवे स्टेशन, इस वाराणसी रेलवे स्टेशन को क्या दिया गया है? ईट ऑफ राइट के अंदर फाइव स्टार की जो रेटिंग दी गई है, कितने स्टार की रेटिंग दी गई है? फाइव स्टार की क्या दी गई है? रेटिंग दी गई है। और ये रेटिंग कब दी गई है? 2023 के अंदर दी गई है। अगर वन स्टार की रेटिंग है या, या कहें कि स्टार जो रेटिंग है वो किससे दी गई है दोस्तों? आपका दोस्तों मुंबई रेलवे स्टेशन आ गया, जिसको अपन कहते हैं Chhatrapati Shivaji Maharaj turbine railway station आ गया। इसके बाद में हम कहें मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन आ गया, इसके बाद में Anand Anand Nagar turbine railway station Delhi आ गया, इसके बाद में भोपाल रेलवे स्टेशन आ गया आपका, चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन आ गया। इनको भी क्या स्टार जो ईट ऑफ राइट जो का क्या दिया गया, खिताब दिया गया 2023 के अंदर दिया गया है। इसके बाद में बात करें दोस्तों अपन नाथद्वारा की बात करेंगे, किसकी बात करेंगे? नाथद्वारा की बात करेंगे। तो नाथद्वारा के अंदर दोस्तों भारत के अंदर ध्यान रखना, भारत में जियो के द्वारा, किसके द्वारा? जियो द्वारा कौन सी सेवा शुरू की गई थी? यहां से फाइव जी सेवा की शुरुआत की थी। यहां से कौन सी सेवा की शुरुआत की थी? फाइव जी सेवा की शुरुआत की थी। नाथद्वारा का एग्जाम में पूछ लेता, प्राचीन नाम की अगर बात करें, नाथद्वारा का प्राचीन नाम क्या पूछ लेता है एग्जाम में, एग्जामिनर पूछ लेता है, तो इसका नाम था सिहाड़। ध्यान रखना, सिहाड़ ग्राम इसका क्या था? प्राचीन नाम था। और यहां पे हमें देखने को मिलती है श्रीनाथ जी की, क्या है, किसकी नाथ जी की? श्रीनाथ जी की प्रतिमा देखने को मिलती है। किस क्या देखने को मिलती है? प्रतिमा देखने को मिलती है। और इनकी जो प्रतिमा है यहाँ की क्या प्रसिद्ध है? पिछवाइया कला। ध्यान रखना कौन सी कला प्रसिद्ध है? पिछवाइया कला क्या है यहाँ की प्रसिद्ध है। पिछवाइया कला कहाँ की प्रसिद्ध है? नाथद्वारा के। नाथद्वारा कहाँ पे? ये राजसमंद के अंदर देखने को मिलता है, राजस्थान के अंदर। काशी की मैंने बात कर ली दोस्तों, काशी को क्या बनाया गया है दोस्तों? क्या बनाया गया है? जो एससीओ की पहली, एससीओ की पहली पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी बनाया गया है। इसके बाद में बात करें दोस्तों जम्मू कश्मीर की बात करें, ध्यान रखिएगा किसकी बात करेंगे? जम्मू कश्मीर की बात करें तो जम्मू कश्मीर के अंदर दोस्तों हम बात करें भारत में, ध्यान रखना भारत में, भारत में किसके भंडार देखने को मिले हमें? लिथियम के भंडार देखने को मिले। भारत में किसके भंडार देखने को मिले हमें? लिथियम के भंडार देखने को मिले 2023 के अंदर। लिथियम के क्या देखने को मिले हमें? भंडार देखने को मिले हैं। और ये कहां पे देखने को मिले हमें? जम्मू कश्मीर के अंदर देखने को मिले। कितना मिला है गुरुजी? सबसे ज्यादा मिला है दोस्तों अब तक का उनसठ लाख टन मिला है दोस्तों। कितना मिला है? उनसठ लाख टन के आसपास हमें यहाँ पे लिथियम के जो भंडार है वह देखने को मिले। लिथियम को क्या कहते हैं? इसको कहते हैं सफेद सोना। गुरुजी लिथियम को क्या कहते हैं? सफेद सोना कहते हैं। तो गुरुजी हमें मानिए यह बताओ लिथियम के विश्व में कहां पे भंडार देखने को मिले? अगर गुरुजी थे हमें ये बताओ कि विश्व में लिथियम की जो भंडार है ये हमें कहां देखने को मिले? तो विश्व विश्व में देखने को मिले हमें ईरान के अंदर। ध्यान रखना कहां पे देखने को मिले? ईरान के अंदर। गुरुजी यह भी बताओ इस लिथियम का उपयोग किसमें लेते हैं? इसका उपयोग लेते हैं अपन बैटरी बनाने में, मोबाइल बनाने में, सोलर सो, जो सौर ऊर्जा की जो प्लेटें वगैरह हो गई, कैमरा बनाने के अंदर, इनके अंदर ये जो एसी वगैरह का जो बेल्ट होता है इसके अंदर लिथियम का क्या किया जाता है? उपयोग किया जाता है। और यह एक प्रकार का लोहा जो धातु है उसका क्या है, एक अंश या कहें अयस्क माना जाता है। और वो क्या माना जाता है दोस्तों आपका लिथियम, जिसको कहते हैं सफेद सोना। इसी को ही हम कहते हैं भविष्य का ऊर्जा स्रोत। क्या कहते हैं? भविष्य का ऊर्जा स्रोत भी हम इसे कहते हैं। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं दोस्तों, हम देखते हैं, मैं आपको काशी की पिक्चर दिखाता हूं। ये देखिए जिसको क्या किया गया है, एसयू ने 2023 की पर्यटन की जो जो सांस्कृतिक और पर्यटन की राजधानी घोषित की है दोस्तों। ये क्या है दोस्तों? आपकी काशी है दोस्तों, ध्यान रखिएगा ये क्या है? काशी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये देखिएगा अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है और ये लास्ट क्वेश्चन रहेगा अपना। देश का पहला संविधान, देश का देश का पहला संविधान साक्षर जिला, देश का पहला संविधान साक्षर जिला बनाया गया है। किसे बनाया गया है? कोलम जिला बनाया गया है, आपके वा, जो वायनाड जिला है, तिरुवनंतपुरम या फिर फतेहाबाद, बताओ किसको बनाया गया दोस्तों? तो इसका आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? कोलम जिला। कौन सा जिला आ जाएगा दोस्तों आपका? कोलम जिला है। ये कोलम जिला ये देश का पहला, ध्यान रखना ये क्या है, देश का पहला है, देश का पहला संविधान संविधान साक्षर जिला है, देश का पहला संविधान साक्षर जिला। और बनाया कब गया था और घोषित कब किया गया इसको? 2023 के अंदर इसको घोषणा की गई है। आ, है क्या चीज संविधान साक्षर है क्या? संविधान साक्षर का मतलब है दोस्तों कि संविधान के बारे में जो जानकारी है यहाँ के गांव को जो सभी नागरिक हैं इनको जानकारी दी गई है, यानी इनके यहाँ के जो नागरिक हैं इन नागरिकों को संविधान की जो मूलभूत जो जानकारी है वह प्रदान की गई है। यानी जैसे फंडामेंटल राइट्स हो गए, जैसे मूल अधिकार हो गए आपके, ठीक है ना, आपके डीपीएसपी हो गए, इसके बाद में अपन के ड्यूटीज हो गए और उनके जो अधिकार हो गए, आपके जो प्रशासन वो किस प्रकार से काम करता है, इन सब की जानकारी दी गई है। और ये जानकारी प्राप्त करने वाला, इन ये सारी जानकारियां प्राप्त करने वाला देश का पहला राज्य कौन, जिला कौन सा बनता आपका दोस्तों? कोल्लम जिला। और गुरुजी कोल्लम जिला है कहां पे? ये केरल के अंदर पड़ता है, ध्यान रखना कहां पड़ता है? केरल के अंदर पड़ता है। और ये जो वायनाड जिला है, कौन सा जिला? वायनाड जिला। ये वायनाड जिला भी कहां देखने को मिलता है दोस्तों अप, अपन को? ये वायनाड भी अपन को देखने को मिलता है केरल के अंदर, ध्यान रखना ये भी हमें देखने को मिलता है केरल के अंदर देखने को मिलता है। ये क्या है गुरुजी? ये आदिवासियों के, ध्यान रखना किसके? आदिवासियों के दस्तावेज, आदिवासियों के दस्तावेज है ना, ध्यान रखना आदिवासियों के जो दस्तावेज हैं, दस्तावेज बनाने वाला देश का पहला राज्य, पूर्ण दस्तावेज बनाने वाला देश का क्या आ जाएगा दोस्तों? देश का पहला राज्य नहीं, सॉरी, देश का पहला जिला, देश का पहला जिला आ जाता है ये। ये है क्या, यानी कि जो आदिवासी है दोस्तों, कहाँ के, वायनाड जिला, जिला जो केरल है, यहाँ के जो आदिवासी लोग हैं, इन आदिवासी लोगों के जो दस्तावेज है, जैसे आपका आ गया, आपका आधार कार्ड आ गया, आपका आधार कार्ड आ गया, राशन कार्ड आ गया, जन आधार सॉरी जो उनके जो वोटर आईडी आ गए, आपके जो पैन कार्ड आ गए, ये सारे के सारे मूल निवास जाति प्रमाण पत्र, ये सारे के सारे बनाने वाला, यानी आदिवासियों के डॉक्यूमेंट्स वगैरह सारे के सारे तैयार करने पूर्ण रूप से, यानी सभी के तैयार किए हैं, और ये तैयार करने वाला देश का पहला जिला कौन सा, आपका वायनाड जिला। इसके बाद में बात करें दोस्तों तिरुवनंतपुरम की बात करें किसकी, ये ये भी कब बनाया गया है, ये भी बनाया गया 2023 के अंदर, ध्यान रखना 2023 के अंदर, मार्च 2023 की बात है। इसके बाद में बात करें तिरुवनंतपुरम में किसकी बात करें दोस्तों, तिरुवनंतपुरम, और ये तिरुवनंतपुरम की बात करें, यहाँ पे क्या किया गया दोस्तों, ताड़ के पत्तों से, ध्यान रखना ताड़ के पत्तों से, ताड़ के पत्तों से, इतनी सी चीज ध्यान रखना कि जो ताड़ के पत्ते हैं, इन ताड़ के पत्तों से पांडुलिपियों का संग्रहालय बनाया गया है, यानी ताड़ के पत्तों से पांडुलिपियों का संग्रहालय, संग्रहालय बनाया गया है, बनाया गया पांडुलिपियों का क्या, पांडुलिपियों का क्या बनाया गया दोस्तों, संग्रहालय बनाया गया। और यह विश्व का पहला संग्रहालय, ध्यान रखना, यह ऐसा विश्व का, ध्यान रखना, विश्व का पहला संग्रहालय है, विश्व का पहला क्या है, संग्रहालय है, पहला संग्रहालय है ये। ये विश्व का कैसा संग्रहालय, यह पहला संग्रहालय। फतेहाबाद की बात करें, फतेहाबाद पड़ता कहाँ पे, हरियाणा के अंदर पड़ता है, ध्यान रखना फतेहाबाद कहाँ पे पड़ता है, हरियाणा के अंदर पड़ता है, पड़ता है। फतेहाबाद के अंदर 2023 के अंदर, ध्यान रखना फतेहाबाद में 2023 में उत्तर भारत का, ध्यान रखना उत्तर भारत का, उत्तर भारत का पहला, उत्तर भारत का पहला परमाणु संयंत्र स्थापित किया जाएगा, पहला परमाणु संयंत्र स्थापित किया जाएगा, स्थापित किया जाएगा कहां पे किया जाएगा, यहां पे। और ये कहां पे किया जाएगा, गोरखपुर, गोरखपुर जिले के अंदर। कौन से जिले में, गोरखपुर जिले के अंदर, गोरखपुर के अंदर, सॉरी गोरखपुर गांव के अंदर, ध्यान रखना, सॉरी एक सेकेंड, हाँ गोरखपुर गांव में, ध्यान रखना गोरखपुर गांव के अंदर, ठीक है ना, गोरखपुर गांव के अंदर। तो ये दोस्तों आज की क्लास के अंदर अपन ने जो पांच सात क्वेश्चन है इनको अपन ने देखा कि ये सारा अपन ने देखा कि एक क्वेश्चन देखा, क्वेश्चन के साथ में अपन ने ये सब चीजें देखी, जो static GK का, जीके का जो पोर्शन है वो भी अपन ने देखा है, है ना। और बैंको कोचिंग के अंदर जो एसएससी के और जो बैंक के जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनके लिए, जो एसएससी के लिए तो दोस्तों ये क्या है, रामबाण रहेगा, क्योंकि एसएससी के अंदर वन लाइनर क्वेश्चन पूछता है एग्जामिनर, static GK के साथ में पूछता है। और कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया भी करना चाहे आपके जैसा, कि छतों पर मेले लगेंगे उस दिन जिस दिन आपका क्या आएगा साथियों, परिणाम आएगा। और पिता की फिक्र को फक्र में बदलना है दोस्तों आपको। और मिलता हूं दोस्तों आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए राधे कृष्णा।